आज हमें एक बहुत बड़ा सबक मिलेगा कि कभी भी किसी कंपनी को इतना बड़ा मत बनाओ कि हर चीज़ में हमें बोलना पड़े Google बाबा से पूछ लो, वरना वही कंपनी एक दिन आप सबको बाबू बना देगी, जो कि Google ने किया। आज हम Google के एक बहुत पुराने डिसीजन जिसको वो अब इम्प्लीमेंट कर रहे हैं उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। आपने रिसेंट में बहुत बार ये सुना होगा कि Google Play Store से किसी एक कंपनी का ऐप डिलिस्टेड हो गया या हटा दिया गया। इसके पीछे की कहानी क्या है, Google क्या चाहता है, ये मैं आपको बहुत इलेबोरेटली समझाऊंगा। और मैं आपको ये भी समझाऊंगा कि अगर किसी कंपनी की मोनोपोली इस्टेब्लिश होती है तो कैसे वो अपनी डोमिनेंट पोजीशन का फायदा उठाते हुए पूरे इकोसिस्टम को खत्म करने की ताकत रखता है। और अगर इस इकोसिस्टम में अब किसी छोटे प्लेयर को सरवाइव करना है तो कैसे इनकी शर्तों पे ही उसे सर्वाइवल मिलेगा। आइए जानते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। मान लो कि मेरी एक कंपनी है जिसका नाम है BUDDHI IAS ACADEMY, या कोई भी कंपनी हो सकती है। तो मैं एक डेवलपर हूं, ये भी मान लो। डेवलपर का मतलब है कि मैंने एक ऐप डेवलप करी अपनी खुद की, अपनी खुद की संस्था की। तो जो भी कंपनी की ऐप बनी हुई है वो डेवलपर हो गया। वो अलग बात है कि उसने ऐप किसी तीसरे थर्ड पार्टी से बनवाई, बट क्योंकि वो कंपनी की ऐप मेरी है तो मैं डेवलपर हो गया। अब मैं अपनी ऐप को कहाँ पे लिस्ट करूंगा, जो एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो जो बहुत विश्वसनीय हो और वहां पे हर कोई जाता हो। जैसे अगर आज हमें कोई भी चीज़ सर्च करनी होती है तो हम Google पे चले जाते हैं, Google सर्च इंजन पे। तो मैं अपने ऐप को लिस्ट करूंगा Google Play Store पे, और वहां से कोई भी मेरे ऐप को डाउनलोड करके अगर मैं कोई कोर्सेज सेल करता हूं या कुछ भी करता हूं तो वहां से वो परचेस कर सकता है। ये पूरा मैकेनिज्म चलता है। अब ये बात भी ठीक है कि Google ने क्योंकि Google Play Store की सर्विस दी है तो उसे कुछ फीस मिलना चाहिए, मगर ये सोच के देखो कि Google एक दिन उठे और ये बोले कि आज के बाद Google Play Store पे जितने भी ऐप लिस्टेड हैं, अगर उन ऐप को किसी भी यूजर ने Google Play Store से डाउनलोड किया और इन ऐप परचेस किया कोई भी कोर्स इस संस्था का, भले वो कितने भी रुपए का हो, भले वो सौ रुपए का हो, भले वो हजार रुपए का हो या भले वो लाख रुपए का हो, हमें एक कट मिलना चाहिए। जो कि बिल्कुल ठीक बात है, उन्होंने सर्विस प्रोवाइड करी है, अगर वो एक कट लेते तो उसमें बुरा क्या, राइट।
मगर सोचो कि वो ऐसा बोलें कि हर ट्रांजैक्शन पे, हर ट्रांजैक्शन पे irrespective of the amount that user is paying to this company, हमको तीस परसेंट का कट चाहिए या पंद्रह परसेंट का कट चाहिए। मतलब कि सौ रुपए पे थर्टी रुपीज ये Google रख लेगी। अब मैं आपको बताता हूं कि ये कैसे एक बहुत ही इरेशनल डिसीजन है जिसपे Google अभी भी अपनी पोजीशन बनाए हुए है। इनफैक्ट हमारी जुडिशरी ने भी इसको परमिशन दे दी कि आप ठीक कर रहे हो। खैर वो लीगल मैटर है, उसमें हम आएंगे अभी। बट अब मैं आपको ये बताने की और समझाने की कोशिश करूंगा कि कैसे इसमें हर किसी का नुकसान है। Google का भी नुकसान है, मगर उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, अरबों डॉलर की कंपनी है। कैसे एक यूजर का भी नुकसान है जो कि बहुत अच्छी सर्विस ले सकता था बहुत कम पैसे में, और एक डेवलपर का भी नुकसान है, उसका तो पूरा बिजनेस ही खत्म हो जाएगा। देखिए, मान लो मेरी एक कंपनी है, जैसा मैंने बताया था आपको, और वो Google Play Store पे लिस्टेड है उसका ऐप। उस ऐप को खोलते ही कुछ कोर्सेस मिलते हैं, जिस कोर्सेस को ये यूजर लेना चाहता है क्योंकि इसका बेनिफिट होगा। भले वो किसी एग्जाम के कोर्सेस हो सकते हैं, मैट्रिमोनियल साइट के कोर्सेस हो सकते हैं, स्किल डेवलपमेंट के कोर्सेस हो सकते हैं, कोई भी कोर्स हो सकता है। अब ये जो डेवलपर है, इस डेवलपर को ये पता है कि अगर यूजर मुझे सौ रुपये पे करेगा तो उसमें से पंद्रह या बीस रुपए Google रख लेगा बीच में। तो आपको क्या लगता है, क्या ये अपने प्रॉफिट में से इस यूजर को फायदा देगा क्या कि कोई बात नहीं, तुम तो मुझे अभी भी सौ रुपये ही दो, पहले भी सौ रुपये का कोर्स था, अभी भी सौ रुपये ही दो, और पंद्रह या तीस रुपये Google को मैं अपनी जेब से दे दूंगा? नहीं। अब ये डेवलपर क्या करेगा, अब ये डेवलपर अपनी फीस को बढ़ाएगा। अगर वो सौ रुपये चार्ज करता था तो वो अब वो एक सौ तीस रुपये चार्ज करेगा। तो अब ये जो यूजर है जिसको वो सर्विस या वो कोर्स सौ रुपये में मिल जाता था, अब उसी चीज के इसको एक सौ तीस रुपये, हंड्रेड थर्टी रुपीज पे करना पड़ेंगे। इससे हुआ क्या? इससे हुआ ये कि कम यूजर्स इस डेवलपर का कोर्स लेंगे क्योंकि वो कोर्स महंगा हो चुका है। इस डेवलपर का तो नुकसान हुआ ही, बट इस यूजर को ये चीज बहुत सस्ते दामों पे मिल सकती थी, मगर अब वो नहीं मिलेगी। और हाँ, आप ऐसा भी सोच सकते हो कि फिर ये यूजर उस डेवलपर के पास चला जाएगा जो ऐसे ही किसी कोर्स को सेल कर रहा है। मगर अभी आप इसका मतलब समझे ही नहीं चीज को, क्योंकि अगर एक डेवलपर ने प्राइस को बढ़ाया है तो हर डेवलपर को प्राइस को बढ़ाना ही पड़ेगा। ये उसकी मजबूरी है, ये उसकी इच्छा नहीं है, क्योंकि वो जानता है कि कुछ पैसा Google रख लेगा।
तो उतना पैसा वो खुद की जेब से नहीं देगा, वो यूजर की जेब से ही देगा। पहली चीज। अब आते हैं इसके अल्टरनेटिव पे। क्या Google Play Store के अलावा ऐसा कोई मैकेनिज्म नहीं है जिसके थ्रू ये डेवलपर अपनी खुद की ऐप को, अपनी खुद की वेबसाइट को डेवलप करवा के यूजर को एनरोल करवा दे? इसके बारे में जानते हैं। देखो, जो एंड्रॉयड है वो भी Google का है। अब मैं आपको एक ऐसा मैकेनिज्म बताता हूं जिसके थ्रू Google Play Store पे लिस्ट हुए बिना भी ये डेवलपर अपने कोर्सेज को सेल कर सकता है। वो कैसे? एक एपीके फाइल बना के, ये एपीके फाइल इस यूजर को दे के वो बोल सकता है कि आप इसको डाउनलोड कर लो, ये हमारी ऐप है और इस ऐप से आप जैसे Google Play Store से ऐप डाउनलोड करके कोर्सेज को देखते थे वैसे आप देख सकते हो। But here is a catch, जैसे ही ये डेवलपर किसी एपीके फाइल को बनाएगा और यूजर को देगा, यूजर जैसे ही उसे डाउनलोड करेगा, अगर उसके पास एंड्रॉयड है जो कि मेजॉरिटी लोगों के पास रहता है, तो वो एंड्रॉयड फोन एक मैसेज पॉपअप करता है कि ये जो फाइल आप डाउनलोड करने जा रहे हो ये हार्मफुल हो सकती है आपके डिवाइस के लिए। ऐसा क्यों होता है? Google Play Store पे लिस्ट हुआ हुआ ऐप तो ऐसा शोकेज नहीं करता, यही तो मोनोपोली है। तो यहां पे इस पूरे इशू में हमको ये समझ में आता है कि हमारी गवर्नमेंट जो स्टार्टअप इकोसिस्टम को प्रमोट करने की कोशिश कर रही है, जो हम डिजिटल इंडिया मिशन पे काम कर रहे हैं, अगर हमें उसे अचीव करना है तो वो एक ऐसी कंपनी की मोनोपोली पे निर्भर करके नहीं किया जा सकता जो बिल्कुल इर्रेशनल डिसीजंस ले ले बिना भारतीय लोगों के बारे में सोचे। मैंने आपको एक चीज तो अभी बताई नहीं, शायद आप ये ना जानते हो कि Google Play Store पे लिस्ट हुआ हुआ कोई भी ऐप अब ये ऑप्शन नहीं देता कि आप इंस्टॉलमेंट में पे कर सकते हो। और ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक है जिस कारण से पर्सनली अगर मैं बताऊं तो बीइंग अ डेवलपर मैंने Google Play Store से ऑप्शन को हटा दिया या मुझे हटाना पड़ा, क्योंकि मेरे जो स्टूडेंट्स या मेरे जो यूजर्स हैं they don't have that much paying capacity, क्योंकि वो स्टूडेंट्स हैं। अब अगर मुझे स्टूडेंट से इंस्टॉलमेंट में पैसा चाहिए तो Google Play Store पे अगर मेरा ऐप लिस्ट है तो वो नहीं मिल सकता। तो यूजर को a large chunk of amount एक बार में देना पड़ेगा, एक बार में। अब आपको लग रहा होगा कि Google ऐसा क्यों कर रहा है, क्योंकि Google अपनी पॉलिसी चलाता है यूएस के मुताबिक, वहां पे लोगों की परचेसिंग पावर है, मगर हमारे देश में लोगों की परचेसिंग पावर नहीं है।
Google को इससे फ़र्क इसलिए नहीं पड़ रहा, जैसा मैंने पहले स्टार्टिंग में भी कहा, उसकी मोनोपोली है, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता यहाँ पे लोगों की परचेसिंग पावर क्या है, यहाँ के लोग इस चीज़ को एनरोल करके कितना फ़ायदा उठा सकते हैं, but they are looking just for their profit. तो ये ओवरऑल एक इशू था जो मैं आपको समझाना चाहता था। Do share with your friends if you like it, so that everyone can know how a dominant position is used in the market. That's it from my side for this particular issue. We'll meet you soon. Till then, keep shining. Have a good day.